लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए नविम बई के तुर्वे स्टोर में मातंग समुदाय के एक धार्मे के सल पर अवैज कबजा और निर्माण के मामले ने तूल पकड़ लिया है आरोप है कि इस परिशर की विवस्ता समालने वाला केयर टेकर यहां पत्रा श्रेट डाल कर अपना कबजा जमाना चाहता था फिलहाल मनपाय ने इसे रोकते हुए हाथ ताला लगा दिया है सानी नेता सुरेश कुलकरणी ने कहा कि उक्त जमीन पर पहले गंदगी थी अवांचित ततों हाँ दारू शराब पीते थे इसलिए हमने उसे गंदगी से मुक्त कराया ताकि परिशर साफ रहे लेकिन इसे हड़पने के फिराक में लगे केरटेकर को रास्ट नहीं आ इसलिए वे जूटा रोप लगाकर उन्हें बदनाम करने की कोशिस में जूटे है सुरे सुलकर्णी ने खुलासा किया किया जमीर मेरी नहीं मलकी मातंग समाच किया इसलिए उस पर किसी व्यक्ति का कबचा नहीं होना चाहिए मंदिर भी महिने बनाया या ऑफिस भी महिने बना कि दिया या पर जो भी सुदारना है वो मही केल है यह उसका डॉक्कुमेंट है सरुरे पादी बोलते है वो हमारे पास है और 30 साल से केरे टेकर है हम यह आपे मालिक नहीं है टेक केर दो है इतना तो बुझ सकते ना काम को बोलने का अधिकर इतना भी नहीं है समाज तो तो आंदेरे में रखे है क्या अपना अपना सौर्ट साथने के लिए सक्किया समाज ऐसा होने नहीं दे कुछ लोग राजनेती कर रहे इदर तस्वीर में दिख रहा तुर्वे स्टोर्स का यही वो तुलजा भवानी मंदीर है जिसके बगल में खाली दिख रही इस जमीन ने राजनीती गर्मा दी है सानिश उसेना नेता सुरेश कुलकर्णी ने कहा कि यह सारवजनिक जमीन मातंग समाज के सेवाकारियों के लिए रिजर्व है लेकिन अब इसका केयर टेकर नेतिन प्रहलाज चेलारकर यहां पत्रा से डाल कर अपना कबजा जमाना चाहता था और जब हमने रोकने की कोशिस की तब हमें दहसत फ़लाने वाला बता कर बदनाम करने में जुटा है सुरेश कुलकर्णी ने कहा कि यह जमीन मेरी नहीं बलकि पूरे मातंग समाज की है फिर इस पर कोई व्यक्ति अपना कबजा कैसे जमा सकता है यह मातंग समाज की जगा है, गया पचास साल से यह जगा है उनके आजर में है घड़ा लगा यह प्पहला भी एक बंदा था समाज नै उनको रहने के लिए ता वो भी 2 साल ऐसा कभजा करके बैठा था उनको भी मैंने दो साल से कैसा मिटा बोल-बोल के निकल दिया समाझ की ऌंडर में वो जगा करवा के दिया आज आज अगर मैं एक हलिए सुना कि यह बात कि यह जगा जो है अपीस है जो समाझ का जो आपीस है वो उनका नाम पर कर लिया है यह गलत हो रहा है में रखे या अपना अपना सौर्थ साथने के लिए ऐसे किया इस समाज ऐसे होने नहीं दे गई इसलिए हमने सफाई कराई और सुरक्षा जाली लगवा दी हमने कबजा नहीं किया बलकि केया टेकर यहां पत्रा सेड लगा कर कबजा कर रहा था और जब रोक दिया तो राजनी थी करने लगा सुरेश कुलकर्णी ने बीजेपी कारेकरता अनवर स्टेक के दासत फैलाने के आरोप और मातंग समाज को भड़काने पर भी प्रतिक्रिया दी उन्होंने कहा कि जो लोग तीन चार पैन कार्ड रखते हैं दरजनों बैंकों को चूना लगा कर छुपते भागते हैं और गरीब लोगों से दलाली कमाते हैं से लोग मातंग समाज में वैर और नफरत फैला कर अपनी राजनेतिक रोटी सेखना चाहते हैं लेकिन तुर्वे स्टोर की जनता उन्हें कभी सफल नहीं होने देगी दो कुछ तो बोलने को लगा कि इतर इतर तो पर यह गलत है इसका माजी परिवन सदेश से जो है इसका ख़ली आग लगने काम आज तक तो वही काम किया है एक तो प्रिवन सदेश रेकिए पुड़ा का बंगर का गाड़ी चुरा के लिए चाहिए ताए दारीथ में कमास कम तब 15-16 बैंक से लोल लिया है, मारा मारा भूम रहे गाओ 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 किसका कौन बखरा मिलता है उसे लुटो, इसको बखरो उसको लुटो, यही दंदा है उसका बिजनिस है एक हाले समाज में आपस में जगडा कैसा लगे है, यह लोग एक दूसरे जी बाजू कैसा जाएगा, इसके बारे में उसका सोच है और वो सोच कभी सेक्सेस होता नहीं इस मामले पर जब हमने नितिन प्रहलाश शेलारकर से दस्तावेश दिखाने को कहा, तब उसने कोई जबाब नहीं दिया इससे नाराज मातंग समाज के नईम बई जिलाध्यक्ष संतोस अरागले और नौनात अरागले ने कहा कि केयर ट्रेकर नितिन प्रहलास चेलार कर इस जमीन के मालिक नहीं बन सकते उन्होंने सुरेश कुल करनी पर लगे कबजा करने के आरोपों को भी गलत बताया और चेताओनी दी कि यदि केयर ट्रेकर ने समाज की जमीन पर अपना कबजा जमाने की कोशिश की तो वे उनके खिलाब खड़े होंगे और जमीन खाली करा कर रहेंगे पने समाजा लगे होंगे वा समाजा चे इतर लोकाना घे होंगे जे काया है ते सगड़ निप्टून टाका हुआ आनि समाजा चीजी जागा है ती समाजा चित रहील आनि समाजा चित रहीली पाईजे फिलाल मातंग समाज के इस खाली जमीन के बहाने ही तुर्वे स्टोर में राजनिती गर्मा गई है और बीजेपी और सुसेना एक दूसरे के सामने आ गए है ब्यूरो रिपोर्ट टीवी वर इंडिया